जय हिंद दोस्तों, मैं Imran Saifi, आप देख रहे हैं मोटिवेशनल टेक्नोलॉजी चैनल और आज हम बात करने जा रहे हैं भारतमाला प्रोजेक्ट के अंतर्गत संबलपुर से रांची तक बनेगा एक नया एक्सप्रेसवे। हाँ दोस्तों दोस्तों 2022 का जो बजट आया है और हमारी वित्त मंत्री सीतारमन जी ने इस बजट में इस एक्सप्रेसवे को जो लागत दी गई है उसके बारे में हम बात करेंगे। इस प्रकार इस एक्सप्रेसवे की जो रफ्तार है उस रफ्तार को तेज करने के लिए इस एक्सप्रेसवे के लिए डीपीआर के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। दोस्तों अगर हम इसकी रिपोर्ट पर नज़र डालते हैं तो संबलपुर से रांची तक इस एक्सप्रेसवे को तब्दील किया जाएगा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे में। भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत बनने वाला संबलपुर से रांची तक ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट के रूप में बनेगा। इसके साथ ही सीधे यह सपाट हो गए। झारखंड में पहला एक्सप्रेसवे उड़ीसा से संबलपुर से रांची तक बनेगा, जिसकी कुल लंबाई एक सौ सैंतालीस पॉइंट टू किलोमीटर रखी गई है। हाँ दोस्तों दोस्तों जिस प्रकार जो है 120 किलोमीटर की रफ्तार से इस एक्सप्रेसवे पर गाड़ी दौड़ेगी और जिसकी लंबाई रखी गई है 146.2 किलोमीटर। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करीब एक सौ सैंतालीस किलोमीटर ये एक्सप्रेसवे बनकर तैयार होगा और मैं आपको बता दूं इसकी लंबाई करीब 700 किलोमीटर होगी। भारत भारत माला प्रोजेक्ट के तहत रांची, धनबाद और बोकारो और एक्सप्रेसवे से जोड़ने के कवायद इसकी चल रही है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस एक्सप्रेसवे की, तो इस एक्सप्रेसवे को धरातल पर उतारने के लिए सरकार ने कार्रवाई तेज कर दी है और बहुत ही जल्द इसकी डीपीआर तैयार कर कर भूमि की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी जाएगी। दोस्तों इसी प्रकार हमारे साथ जुड़े रहिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।